गाजीपूर में दिल्दार नगर थाना पुलिस और S.O.G. टीम के हाथ बड़ी सफलता लगी। उन्होंने ट्राक्टर लूट गिरोग के पाश सदस्यों को गिरफतार किया है। पुलिस लाइन में आईजित प्रेस वारता में पुलिस अदिक्षक रोहन पी बोत्रे ने बताया कि फंदे में आए अभियोगत चालकों को जहर खुरानी का शिकार बना कर ट्राक्टर लूट की बारदात को अंजाम देते थे। इनके कब्जे से लूट के 11 ट्राक्टर के साथ ही दो ट्रॉली बरामत की जही है। गिरोग के मुखे सदस्यों की तलाश अभी भी की जा रही है। SP ने बताया कि चोड़ी लूट और टपे बाजी की घटनाओ पर लगातार काम किया जा रहा है। इसको ओपन करने के लिए SOG टीम और थाने अध्यक्षो को लगाया गया है। इसी क्रम में दिल्दार नगर सुवल थाना पुलिस और SOG टीम ने मुखबीर की सूचना पर ग्राम धनाडी बफासुला चार किलोमेटर दक्षर पूर उनसे पाच अभ्योपन को गिरफ्तार किया है। इनके कबजे में और निशानदाई पर लूट के ग्यारा ट्राक्टर और दो ट्रॉली बरामत किये गए हैं। गिरफ्तार लोगों में जंगीपूर थाना के कदियापूर निवासी जीतन यादो, दिलदार नगर निवासी संजय सिंग यादो, इसी थाना शेत्र के भक्सी निवासी शिव कुमार यादो, स्वधर कोत्वाली शेत्र के अंधव निवासी आजाद यादो और एक बाल पूष्टाश में व्युक्ति ने बताया कि उनका एक गिरोव है जिसमें जितेंद्र कुमार निवासिक गर्थमा ठाना सिंधोरा जनपद वारानसी हमारे गिरोव का मुख्या है गिरोव योजना के तहद जिस ट्राक्टर को उठाना होता है फ़ले उसे किसी कारे के लिए पीछे से हमारे गिरोव के अदने सदसर जो चार पहिया बहान से राते थे ट्राक्टर चालक को ट्राक्टर से हटा कर चार पहिया बहान में इलाज के बहाने बैठा लेते थे फूख ट्राक्टर हमारी टीम का सदसर चला कर उचित उस्थान पर ले जाकर छिपा कर खड़ा क कि जा रही है। उसे भी जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा।